हेलो स्लाम जाम लेकॉम इस सुहेयल अन्ज्व मैंच है आज हमने जिस इंडिक्र के बार में बात करने है वह है मूवीग एवरीज के मूवीग एवरीज हमने डिस्कॉस कर ली थी तो आज हम आरस आईik मीन वाई signature इंडेक्स इंडिक्र बात करेंगे ये एक one of the important indicator है आपकी trading strategies को define करने के लिए trading strategies में आपकी entries and entries points define करने में क्योंकि यह हमें information देता है overbought and oversold condition कि इस टाइम stocks और या जो assets हैं वो overbought हो रहे हैं या oversold हो गए हैं तो यह एक हमें इस तरह की clear indication देगा जिससे हम realize करवाएंगे कि इस time market हमारी overbought condition में है या market हमारी oversold condition में है तो I hope कि यह lecture आपको काफी पसंद आएगा तो चलते हैं बिना किसी times आप कि यह बगार मैंने पहले तीन moving averages use की थी 8 32 and 55 तो मैंने basically तीन indicators apply कि थे तो यह क्योंकि यह है मेरा basic account यह मेरा pro account नहीं है basic account यह होता है कि आपको maximum तीन indicators use करने की इजाज़त दी जाती है from trading view बारल आप चेक कर सकते हैं यहां पर आप भी जो हमने indicator discuss करना है वो है RSI relative strength index अगर मैं इसको click करूंगा तो वो मुझे यह कहेगा है भाई कि कि आप तीन से ज्यादा indicators use नहीं कर सकते राइट नो यूर plan has three indicators और अगर आप यह ज्यादा यूज करना चाहते हो तो आप इनकी process लेलो तो हमारे पास बड़ा simple सा हल यह है कि हम इस में से अपनी 55 moving averages के indicators को remove कर लेते हैं ठीक है तो ताकि हम RSI को बेहतर से किसे समझ भी सकें तो मैं अभी indicator लगाने कुशिश करता हूं RSI keep remember the name is RSI relative strength index relative strength index is the momentum indicator momentum indicator हमें पता है कि momentum से क्या मुराद है कि किसी भी quantity of motion of a moving body is called momentum के जितनी quantity move हो रही है उस motion के दुरान body की वो हमें एक momentum की सुरत में पता चलेगा कि market का क्या momentum है ठीक है तो हम relative strength index के indicator को apply करते हैं तो यह कुछ इस तरह की सुरत हाल आपको नजर आ जाएगी यह indicator आपका लग जाएगा it is called relative strength index अब यह हमें information मैं आपको बताया था कि यह क्या information देता है कि यह ओवर बोट और ओवर sold condition जो होती है in the price of stocks और in the assets उसको हमें evaluation में यह help करता है और RSI is a displayed as an indicator in which we can have a value from 0 to 100 जिसमें मैं अगर इस indicator को double click करता हूँ तो आपको यह इसकी values नजर आएंगी from 0 to 100 के तरम्यान में हमने mostly इसको study करना होता है अगर तो zero से below ही चला जाता है ना तो मेभी वो a study vanish हो जाए मतलब market से ही खतम हो जाए dead हो गया ना basically momentum ही खतम हो गया उसका तो normally यह trade होता है मतलब हमने percentage ही तो देखनी है वो zero to hundred के तरम्यान में ही देखनी है तो हमारे लिए इसमें से कुछ standard values होंगी जो हम आज RSI के indicator में define करेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि market is time oversold है market is time overbought है तो वो चीज आज हम इसमें अपने इस indicator में सीखेंगे तो मैं इस indicator की वैसे थोड़ी setting कर लेता हूँ जो मुझे color visible हो I like yellow ताके जो exact जो भी value है मैं उस value को देख सको इसमें जी तो मैं basically discuss कर रहा था कि हम इसकी कुछ shape को देख लेते हैं जैसे मैंने इसको yellow कर दिया था कि it will become more and more visible to me to everyone और हम इसकी कुछ setting ऐसी और भी कर लेते हैं ताके यह हमें इसको हम top पे भी लेके जा सकते हैं वैसे normally मैं इसको top पर ही set करता हूँ आपकी भी मर्जी है आप इसके कहा set करना चाते हैं अभी मैंने इसकी यह setting करनी है between 30 to 75 वो तो हो गई है yes 30 to 70 और इसके बाद इसकी यह setting करनी है basically यह कैसे होगी जैसे हम अपने वर्ड वगारा में काम करते हैं professional documents डिजाइन करने में यह same से मैसे ही है खैर अभी इसको उठा कि हमने लेके जाना अउपर just give me some time नहीं जा रहा है यह पेट इसको पिर ऐसे ले जाते हैं okay लें जी यह मैंने एक इसकी च्छोटी सी setting की है okay इधर हमें यह किसी हम तर विजिवल है सही है ठीक है अभी यह इसकी grading हुई हुई है 30 से 70 कि दर्मियान में तो आरसाई indicator के बारे में कुछ takeaways हैं कुछ key points हैं जो मैं आपसे discuss करना चाहता हूं कि first of all तो जैसे मैंने कहा कि जो relative strength index है यह popular momentum indicator है oscillator है कि हमें यह market के momentum के बारे में बताता है कि जो हमें bearish and polish behavior conduct realize करने में help करता है उसके बाद यह जो RSI indicator है and assert इसमें usually consider किया जाएगा overbought यह line काफी important है oversold when RSI will be below at 30% तो मैं इस यह key points है जो आपने याद रखना है कि below 30% और हम इसको case studies के जरीए भी verify करेंगे below 30% means कि जो भी आप stock study कर रहे हो या जो भी आप कोई crypto currency का project study कर रहे हो कोई forex का पेर study कर रहे हो अगर RSI आपकी उस chart में below 30% है तो its mean कि वो stock वो crypto project या वो forex का pair oversold आप consider करेंगे और अगर तो बहुत ज्यादा ही below चला गया है below 20 चला गया 20% तो its mean कि वो काफिली ज्यादा oversold किया जा सकते oversold हो गया oversold में कि लोगों ने बहुत ज्यादा sell कर दिया और उसकी price जो है काफिक गिर गई है जो price है प्राइस है प्राइस प्राइस जो है उसकी केड़ गी है प्राउस बिकाम्स मोर डाउं तो आपको पता है कि जो प्राइस जब नीचे आ जाएगी तो now it's a have to time for buy now condition यह हैगी कि आपको इस point पर buy करना चाहिए तो जब हम अपने different interprets of time में discussion करेंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि जब RSI आपकी below 15% चलेगी है तो यह बहुत अच्छी condition है बहुत अच्छा time बहुत अच्छा time है कि आप buy करें ताके आप we should buy ठीक है we should buy लेकिन of course हम इसके साथ और भी indicators को लाजमी consider करेंगे जिसमें हम अपने Mac D के indicator को देखेंगे अपने 55 moving averages को देखेंगे of course मैंने candlelic study के lectures में detail से तीनों lectures में जो part 1, part 2, part 3 थी different types of candle study की थी हम उनको भी देखेंगे फिर हम अपनी buying interest को set कर लेंगे तो अगर below 20% या below 15% आपको किसी stocks की value RSI indicator दे रहे है तो it's time for buy keep remember technical analysis works from 60 to 70% अगर आप इसको दूसरे tools and indicators के साथ apply कर रहे हो it's not every time 100% work but मैंने बताया कि इसमें जो आपको ratio मिलडी है वो 7 ratio 3 70% chances है कि आपने गर below 15% कोई बहुत ज्यादा oversold stocks को या forex pairs को या cryptocurrency project को buy किया है तो market के cycle में वो काफी नीचे project गीरा हो गया है तो market have to repeat his cycle और आपको वो again up जाता नजर आएगा उसकी RSI above 50 आएगी आपको नजर वो ऐसे ही आएगी कि price up जाएगा क्योंकि लोगों ने काफी ज्यादा oversold कर दिया हमें crude oil की RSI को 2% पर भी देखने को मिला even 0% पर भी देखने को मिला जब crude oil ही 0 हो गया था even negatively trade हो रहा था and you imagine के लोगों ने इतनी panic selling की के crude oil को आप दो डॉलर बर पेरल पर देख रहे थे और RSI at dead time आपको below 5% नजर आ रहे सी तो that was the perfect buying of crude oil के जिनोंने वहां पे crude oil पे buy किया था don't worry I know कि आप अभी यह चीज़ भी सोच रहे होगे कि हमें यह crude oil पे कैसे accounts हम कैसे देख सकते हैं या हम अपनी investment कैसे कर सकते हैं तो module 3 में हम कुछ इस तरह की चीज़े discuss करेंगे कि आप Forex पे अपना with the help of trusted brokers आप accounts कैसे active कर सकते हैं आप options trading पे आप अपना account कैसे active कर सकते हैं आप कोर्स यह जो trading business है यह बड़े दिल बड़े जिखर वालों के लिए business है तो risk always there but you have to play with the risk management with the proper risk to reward ratio otherwise यह जितना पैसा देता है उतनी जल्दी पैसा ले भी जाता है यह मैं experience से बात कर रहा हूं so okay we are now on module one it's just a basic trading material where we will study some basic indicators with some basic tools और हम अपनी chart painting and designing को सीखेंगे और फिर हम in basic information को हम किसी cryptocurrency के project में apply कर सकते हैं कि आप वहां पर एक basic exchange पे account कर अकाउंट बनाने के बाद आप एक buying selling के स्रसले को सूरू करें and with the passage of time your trading skills will be more and more improved and अगर आप पॉलिश करते रहेंगे continuously learning पे focus करते रहेंगे तो मैं उमीद करता हूं कि आप basic से medium medium से advanced में level लाजमी जाएंगे और in the same manner यह कैसी स्किल है कि यह आपको timely independent locationally independent और of course जो लोग बहुत जड़ा वो greedy नहीं है उन्हें पता है कि trading is business for business holders अगर आप Warren Buffett को study करें उसकी past history को तो उसके coca-cola की one time investment और उसको काफी years के बाद उसको उसको उसने कहां पर लेके गई तो trading business is for patients patients holders तो यह चीज़ें हम discuss करें कि निशाल्ला साथ साथ तो basically मैं आपको standard values बता रहा हूं RSI की जो हमने define करनी है कि below 30% हमने consider कि जो हमारे stocks हैं वो या asserts हैं वो oversold हो गया है ठीक है मैं यहां बें लिखता हूं कि rather stocks और asserts are oversold ठीक है वो oversold है और below 20% है कि जो stock की price है oversold है and price become price will fall price will more fall ठीक है okay and we should buy और अगर तो आपको between 15% and 10% के करीब RSI मिल रही है तो इस में आप उस stocks में इन्वेस्ट कर सकते हैं यह stocks stocks जी oversold हो ओगे ठीक है तो यहां पर control Z okay okay right stocks stocks oversold जी अच्छा नाव in the same manner हमने जब देखना है के अबव above 70 above 70 तो हमारे जो 70% का मतलब यह होगा के हमारे जो stocks हैं वो आपके भाई overbought हो गए हैं लोगों ने बहुत ज़्यादा buying कर लिया है जिसकी वज़ाद से momentum bullish momentum ने bullish momentum चल रहा है और stocks overbought हो रहे हैं और आपको पता है कि एक जो trading एक ऐसा business है जहां पर continuously price जो है वो अप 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 यह डाउन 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 नहीं जाती यह एक cycle है हम इसको Elliot wave के जरीए समझने कोशिश करेंगे together with the Fibonacci numbers यह दोनों टूल्स हैं हम apply करेंगे अपने maybe module 2 में जहां पर हम देखेंगे कि यह market में अगर downfall है तो upfall आना ही आना है है appreciation है तो depreciation आनी आनी है और depreciation है तो appreciation आनी आनी है ऐसा नहीं है कि price will continuously rise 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 or crop price will continuously fall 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 no price will move according to the market psychology according to the trading tools and indicators ठीक है तो अभी हम कुछ standards value define कर रहे हैं अपने आरे सेंडिकेट के अब आफ 70 परसेंट है तो हम consider करेंगे कि ओवर पॉर्ट हो चुके हैं stocks over stocks are overboughts okay stocks or assets become overbought और in the same manner आपने देखा कि यार आरे से जो है वो अबव आपकी 80 चलेगी है या अबव आप भी sell कर सकते हैं क्योंकि definitely price जो है वो आपकी buying price से ऊपर जा चुकी होगी sorry तो in the same manner आपने फिर exit points भी define करने हैं लेकिन अगर आप order है order है hold for dear life तो फिर बेशक आप sell ना कीजेगा आप आपके एक proper percentage होगे कि मैंने इसी पर sell करना है मैंने जैसे बताया है कि आपने अगर आप order है और आपने का कि जी मैंने इसी price पर sell करना है मेरा target है कि मैंने one next year 2x परी अपने इस asset को cash करना है तो आप वहाँ पर sell करते हैं लेकिन जो लोग day trading में है मझा स्क्रीन ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए RSI MACD और moving averages together with the tools and indicators यह जो टू टू टोगेधर with Fibonacci numbers and really a video tools and indicators बहुत important है क्योंकि वो daily basis पे profit cash कर रहे होते हैं although के उनको कुछ उनकी trades के stop losses इत भी होते हैं जन्हें हम losses कहते हैं तो यह उनके लिए helpful हैं तो above 80% stocks become more and more overbought and it's time to sell okay it's time to sell because stocks becomes more overbought काफी ज्यादा overbought हो गया है अच्छा अब हमने इसको हमारी हमारे पास दो standard values हैं like below 30% or below 20% so we should buy and above 80% or above 90% so we can sell to cash profit ठीक है आप instant profit वही होता है जो आप cash करके अपने अपनी pocket में डाल लें अपने bank में लें and that's is the profit so in the same manner आपने अपना profit cash किया now again hunt some good trades so in the in this way you can make money from the trading business as well so अब हम कुछ identify करेंगे अपने claims को identify करेंगे कि हमारा ये claim कैसे approve होता है कि मैंने जब कहा है कि आप below year 20% या below 30% आए तो आप buy करो and then wait तो आप का जैसे price अप किसी अच्छे point पर जाता है तो आप उसको sell करके आप अपना profit cash कर लो मैं यहां पर leverage and margin trading को discuss नहीं कर रहा उसमें आप both ways से profit बनाते हो buying से भी selling से भी वह अपने बाइंग से आपने एक analysis करके आपने investment करते हो तो जैसे जैसे price आप जाता है तो आपका profit calculate होता है in the same manner आप selling पे एक technical analysis conduct करते हो और आप कहते हो कि यह price down जाएगा and I am putting my investment at this point और जैसे जैसे price down जाती है तो आप फिर भी profit बना रहे होते हो हाँ वाइस वरसा as well कि अगर वह price आपके हक में नहीं जाती है आपने buy long किया हुआ था और price किरना start होगी तो in the same manner आप अपनी money को loss भी कर रहे हैं और यह case scenario आपकी short sell में भी है कि आपने short sell लगाया meanwhile आपने analysis से predict ये किया कि price is now going price will go down but price अप जा रहा है तो उससाब से आपको loss भी होगा वो loss profit loss के calculations हम बकाइदा एक live read में discuss कर लेंगे कि वो कैसे calculations होती है so you don't have to worry about it today हम RSI पे थे जैसे कि इस time आपने मुझे ये बताना है कि इस time आपको condition क्या लग रही है इस time मेरी जो RSI की value वे almost 77 है और यह यहां sir आप जाते जाते इस time आपको RSI की value 77 अज़र आ रही है तो इस mean कि जो हमारे पास जो यह bitcoin का stock है यह बताएं यह overbought है यह sold है आपको हो मैं 10 seconds है तो आप सोचें इस time RSI की value 77 अन्य आपकोर्स आप बिल्कुल सही सोचा आपने कि जो stocks है वो इस time bitcoin जो है वो इस time overbought हुआ हुआ है काफी लोगों ने buy कर दिया हुआ है वो price अप गया हुआ है जब मैंने candle study में यह चीज़ें आपको बताएं थी आपने अपने में भी अपना concepts clear किया होगा कि क्या human psychology behind the scene apply होगी और काफी लोगों ने buy किया होगा डेफिनेटली उन्होंने कुछ यहां पे मुझे important candles भी नज़र आ रही हैं और यह हमने वहां भी discuss की थी कि कि स्केंडल पर लोग buying कर रहे होते हैं और कि स्केंडल पर लोग selling भी कर रहे होते हैं तो इस तक मतलब यह है कि इस टाइम यह over bought की condition में definitely यह आपको कुछ देर में stable भी हाएगा अभी यह मैंने one day का चार्ट खुला हुआ है जैसे कि मैंने अपने lecture previous lecture में discuss किया था कि 14,000 पे हम हमारे पास एक अच्छी खासी resistance है जिसकी वजह से हमें rejection देखने को मिली है अगर मैं आपको यह दिखाऊ हूं यहां पर देखें प्रिवियस लिए जुलाई 2019 में 14,000 को टच किया था और now in November 2020 again we are at 14,000 तो यह एक resistance थी जो के नहीं टूट पाई में भी तूट जाए अगर bulls will be more and more stronger in the market तो यहां से एक rejection phase करनी पड़े तो overbought है तो यह normalize होगी with the passage of time आपको price down देखने को मिलेगा then market have to repeat its cycle and again it will go up okay तो RSI को मैंने जो अभी तक discuss किया है कि RSI is relative strength index basically यह एक popular momentum tool है momentum मैंने आपको बताया कि कोई भी quantity of motion of moving body कि एक moving body की जो quantity of motion है वो momentum कहलाती है और क्योंकि यहां पर prices every time move हो रही है और हमारे पास जो bodies हैं वो candles की सूरत में तो continuously candles formations आपके पास बन रही है तो और दूसरा मैंने जो RSI के बारे में most important चीज़ बताई थी कि यह आपको bullish and bearish momentum से बताता है वो हमने कैसे recognize कि है मैंने जब RSI की standard values आप से discuss की कि below 30 और below 20 और above 70 और above 80 हमें stocks की information मिलती है कि stocks आया overbought है stocks आया oversold है और उनकी standard values क्या हैं जहां पर हम stocks की overbought और stocks की oversold conditions को realize करते हैं अब जैसा कि मैं एक case scenario discuss करूंगा एक से दो और हम फिर RSI को summarize करने कोशिश करेंगे यहां पर अगर हम अपनी RSI की value देखें it is become 85 right it is here the RSI value is 85 यानि के हमारी जो यह candle है green candle जो हमें यह नज़र आ रही है इस टाइम इसकी price 11,822 पर थी और यहां पर stock इतना overbought हो गया इतना overbought हुआ के अब काफी लोगों ने buy कर लिया and these will be the same people who want to cash तो वो of course sell भी तो करेंगे ना जिन्होंने buy buy कर रहे हैं तो वो sell भी तो करना चाहेंगे to cash their profits तो यहां से हमें एक downfall देखने को मिलता है इस candle की सूरत में और मैंने कहा था कि जैसे ही आप देखें कि price आपकी अबाव 80 RSI है या 85% अबाव RSI है तो आप sell short कर सकते हैं और can you imagine कि जिन लोगों ने अपनी investment say that यहां पर हम थे 11886 डालर पे उन्होंने sell short की bill लगाई होगी with some handsome amount of investment और यहां पर हमें अच्छी खासी rejection देखने को मिली क्योंकि यह indication थी कि beers will be more and more active now because stocks are already overbought so it's time for people to have sell their assets तो यहां पर इंजर्ट की हुई आपकी investment 11,980 almost इस point पे भी क्योंकि आपने देखा RSI is going above 80 so it's time for your entry to for sell short तो यहां पर अगर हम देखें कि यह जो change आप 11,980 से लेकर आप देख रहे हैं within one day it's a very good change within one to two day क्योंकि यह एक गस्ते दो अगस्त के दरम्यान में आपको यह पूरा candle formation नजर आएगा तो यहां की आपकी inserted investment 11,980 के करीब करीब और अगर आपने अपनी proper risk reward ratio के काम करें के जी मेरा 2% risk है with 5% reward तो यह एक बहुत आपकी handsome trade बन सकती थी यहां पर अगर आप sell short के जरीए इसको आपने active किया होगा तो यह trade हम इस तरह की trades hunt करेंगे continuously अपनी live trading में भी देखेंगे module जब हम second discuss करेंगे in the same manner मैंने यह discussion की थी आप से overbought की सुरत में कि आपने sell करना है हम oversold की condition भी देख सकते हैं जैसे कि यहां पर हमें RSI की value 14 देखने को मिली है है so we will try कि यह आपको किस point पर RSI इतनी देखने को मिली है exactly मैं यह candle find कि यहां पर देखें कि यह जो candle है आपको यहां पर आपको Bitcoin का price 4000 नजर आया ठीक है almost अगर आप इस candle पर भी है आपको almost Bitcoin का price 4600 भी नजर आया जैसे यह below 20 चला गया it's mean के it's time for perfect buy so you should buy and you should buy तो आपने देखा कि यहां पर अगर आप buy करते हो 4300 पे भी यह 4500 पे भी तो RSI ने अपना cycle तो repeat करने करने है by stabilizing by stabilizing with the passage of time आप इसको above 40-50 देखेंगे और even overbought होते भी देखेंगे क्या आपको नहीं लगता कि आपने यहां पर investment करनी चाहिए and then you just hold your asset आपने जो investment की हुई है तो यहां पर देखें कि हमने हमारी यहां पर investment 4500 पे now with the passage of time within 5 day 10 day or within 15 day or within months you are saying कि आपको आपको bitcoin जो है वो 9000 डॉलर पे जाता हुआ नजर आ रहे हैं आप इसी तरीके से कुछ और stocks को study करें कुछ और projects को भी study करें जहां पर आ रहे हैं आपको below 15 मिली होगी आप यहां पर alerts भी लगा सकते हैं alerts लगाना बहुत easy है और आपका phone will ring like a bell तो उन alerts की मदसे भी आप अपने interest को define कर सकते हो और यह one time आप interest लें and then you have to cash with the passage of time or with the later on कि आपने का कि जी मैंने first say that 1000 डॉलर लगाए and when it will become 5000 or 6000 क्योंकि यहां पर देखें अगर हम 4000 डॉलर पे sorry 4000 डॉलर पे आपकी investment है 4000 डॉलर पर आपकी 4000 डॉलर की investment है अगर bitcoin की price 4000 डॉलर है आप 4000 डॉलर इंवेस्ट कर रहे हैं and within one month आपकी जो investment है वो 8000 डॉलर पर easily जाते वे नजर आ रही है mean while कि आप यह 4000 डॉलर इंवेस्ट की है now it become 8000 डॉलर तो almost double कर लिया अपने investment so is it not nice कि आप with the help of charts with the help of indicators आप momentum देख रहे हैं कि यार एक मुझे clear indication मिला है कि यहां पर मुझे investment करनी चाहिए थी यह कि basically आपको months भी wait करना पड़ सकता है आपको days भी wait करना पड़ सकता है इस तरह की trades हंट करने में ठीक है जो हमने standard values डिसकस की है RSI की तो alerts हमारी लग सकती है कि जी price इस तरह below आ जाए तो हम अपनी trades को active कर सकते हैं तो I hope कि मैं जो RSI की basic information आप से share करना चाहरा था वो मैंने share की है कि RSI basically क्या है relative strength index और हमारी condition overbought कब होती है हम oversold कब होते हैं और जो RSI basically provides technical traders signals about the bullish and the bearish prices momentum और वो भी हमने discuss किया because it is often plotted beneath the crop of a nice surprise तो वो मदब जो हमारे graph बनते हैं उसी सही हम यह graph है और इसी सही हम bearish and bullish momentum हम अपना define कर रहे हैं with the help of RSI I hope कि आपको RSI का यह lecture अच्छा लगा होगा पसंदाया होगा आपकी before and after इस indicator के बाद learning increase होई होगी तो इंशाला मिलते हैं हमारा एक last एक हमारा एक और indicator है Mac T हमने Mac D को discuss करना है और Mac D के बाद हम risk management को discuss करेंगे और फिर हम अपना basic account खोलेंगे कोई भी crypto project की exchange पर हम एक अपनी basic trade लेंगे कि हम buy and sell कैसे कर सकते हैं with the help of technical analysis and fundamental analysis तो जो Mac D है basically Mac D is the moving average convergence divergence उसके बाद हम risk management study करेंगे तो आपका basic TA का जो module है वो complete होगा इंशाला ताला फिर हम crypto की किसी projects में buying selling करेंगे तो मिलते हैं हमारे next lecture जिसकों में हम एक last indicator Mac D को discuss करेंगे so see you soon stay blessed तो